नमस्कार, NATION NEWS देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ कुमार हर्ष। आज हम आपको जमुई जिले के झाझा के एक ऐसे धरोहर से अवगत कराएंगे और वहां की क्या स्थिति है इससे भी आपको परिचित कराएंगे कि लोगों ने किस प्रकार से अपने धरोहर को बचाने के लिए लगातार श्रम भी किया, परिश्रम भी किया और अपनी धन तक उन्होंने लगा दिया, लेकिन अब तक इसका निर्माण कार्य अधूरा है। आपको हम दिखाना चाहेंगे, अपने कैमरा जर्नलिस्ट से कहेंगे कि हमारे साथ थोड़ा सा सहयोग में रहें और हम आपको दिखाएंगे कि ये गौशाला का निर्माण कार्य का क्षेत्र है। आप देख सकते हैं यहाँ पर एक शिलापट में लिखा हुआ है श्री कृष्ण गौशाला झाझा, दैनिक दुग्ध उत्पादन, दिनांक इत्यादि बहुत सारी चीज़ें हैं जो यहाँ पर लिखी गई हैं। आप देख सकते हैं शिलापट में इतना वर्ष हो चुका है इसका निर्माण कार्य अधूरा होने के लिए कि अब तक इसमें सारी चीज़ें विक्षिप्त हो गई है, यानी कि सारी चीज़ें यहाँ पर मिट चुकी हैं। हालांकि लोगों ने यहाँ पर बहुत सारे अथर्व प्रयास किए हैं। जिस प्रकार से यहाँ के लोगों ने बताया है कि बहुत सारे नेता भी आए और बहुत सारे समाजसेवी भी आए, लेकिन अपना अपना रोटी सेक कर वो चले गए। जितनी बार बैठक हुई उतनी बार यहाँ पर राशि भी इकट्ठा की गई है, लेकिन अब तक इसका निर्माण कार्य अधूरा है। लगभग 25 वर्षों से ये गौशाला वीरान पड़ा हुआ, अब तक किसी की यहाँ पर नज़र नहीं पड़ी। आखिर जनप्रतिनिधि भी रहते हैं तो वो क्या करते हैं? आखिर हमारे धरोहर को वो नहीं बचाएंगे तो फिर जनप्रतिनिधि वो किस काम के लिए हैं?
पहले तत्कालीन एसडीओ साहब थे अमरेंद्र प्रताप सिंह जी, उनका बड़ा ही रुचि था गौशाला निर्माण का और सरकार का भी पूरा ध्यान था कि गौशाला बिहार भर में जितने भी मृतप्राय हैं, जीर्ण शीर्ण अवस्था में, उसका निर्माण और जीर्णोद्धार कराया जाए। इसी योजना के तहत झाझा पर भी ध्यान हमारे एसडीओ साहब का आया था और उस समय के तत्कालीन अमलेंदु सिंह जी आए थे यहाँ पे और लगातार दो तीन बैठक कर करके बहुत सारा काम आगे भी बढ़ाया गया था। लेकिन वो यहाँ से चले गए और यहाँ पर उस समय का जो तत्कालीन कमेटी बना था उनका शिथिलता के वजह से और एसडीओ साहब के नहीं रहने के वजह से इसका एक इंच भी काम आगे नहीं बढ़ा और फलस्वरूप ये हुआ कि गौशाला जहाँ जीर्ण शीर्ण अवस्था में था वहाँ की कई भवनें गिर भी रही है, ध्वस्त भी हो रही है।
ये जमुई जिले के झाझा का एकमात्र ऐसा गौशाला है जहां पर लोग आज से विगत 25 वर्षों पूर्व इस गौशाला पूजा में, जो कि प्रति वर्ष होता है, यहाँ पर लोगों की काफ़ी भीड़ इकट्ठा होती थी और लोग काफ़ी उत्साह के साथ अपने उत्साहवर्धक रूप में आकर यहाँ पर लोग पूजा करने भी आते थे। गाय गायों को जो सामग्री होती है उस दिन गौ पूजन के दिन वो खिलाने भी आते थे और लगातार वो यहाँ पर आके मेले का आनंद भी लेते थे। आप देख सकते हैं ये किस प्रकार से वीरान पड़ा हुआ, आप अंदाज़ा लगा सकते हैं। और ये गौशाला के लिए लोगों ने अपने सारे प्रयास किए, लेकिन आज ये गौशाला वीरान पड़ा हुआ है। एक तरह से बोलूँ मैं तो खंडहर है।
महानुभाव साहब आए गए और रोटी अपना अपना रोटी सेंक के चले गए। कितना बार मीटिंग हुआ, कितना बार चंदा हुआ, कितना आज तक उस चंदा का कहाँ है?
दस बार मीटिंग में दस बार चंदा हुआ और बड़े बड़े नेता आके यहाँ झाझा में अपना अपना रोटी श्री कृष्ण गौशाला में अपना अपना रोटी सेक के चले गए।
देखा कि लोगों ने किस प्रकार अपनी बातों को रखा और गौशाला किस प्रकार से खंडहर का रूप धारण किया हुआ, लेकिन अब तक सरकार ने इस पर किसी प्रकार का कोई कदम नहीं उठाया और ना ही इस धरोहर को बचाने के लिए हमारे किसी भी जनप्रतिनिधि ने अपनी सराहनीय पहल की है। तमाम अपडेट खबरें के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे NATION NEWS को। धन्यवाद।